नमस्कार, SBT News पर पेश है राजस्थान की बड़ी खबरें। सादुलपुर थाने के सीआई विष्णु दत्त बिश्नोई आत्महत्या मामले की जांच सीबीआई करेगी। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने फाइल पर मुहर लगा दी है। सीएम गहलोत ने सीबीआई जांच के अनुशंसा पत्र पर मुहर लगाई है। मुख्यमंत्री ने सीआई विष्णु दत्त के परिजनों की मांग के दृष्टिगत सीबीआई जांच का फैसला लिया है। गौरतलब है कि चूरू के सादुलपुर पुलिस थाने के प्रभारी विष्णु दत्त बिश्नोई ने 23 मई को फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली थी। इस मामले की जांच सीआईडी सीबी को सौंपी गई, लेकिन सीआई के परिजन और समाज के लोग जांच सीबीआई को सौंपे जाने की मांग कर रहे हैं। हनुमानगढ़ टाउन थाना पुलिस के सीआई नंदराम भादू को निलंबित कर दिया गया है। इस आशय के आदेश पुलिस महानिदेशक भूपेंद्र यादव ने जारी किए हैं। भादू को विभागीय जांच के चलते निलंबित किया गया है। निलंबन काल में भादू का मुख्यालय कोटा में आईजी कार्यालय में रहेगा। जयपुर में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने गुरुवार को जीपीएफ विभाग में पदस्थापित कनिष्ठ लिपिक को पच्चीस सौ रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। ये कार्यवाही एडिशनल एसपी पृथ्वीराज मीना के निर्देशन में एसीबी की टीम ने की। गिरफ्तार कनिष्ठ लिपिक आरोपी रघुवीर सिंह है। उसके खिलाफ एक व्यक्ति ने एसीबी में शिकायत दर्ज करवाई थी कि उसने जीपीएफ का बिल पास करवाने का आवेदन किया था। इस बिल को पास करने के एवज में वहां पदस्थापित कनिष्ठ लिपिक आरोपी रघुवीर सिंह ने ढाई हजार रुपए की रिश्वत की मांग की थी। बीकानेर रेंज के आईजी जोस मोहन ने आदेश जारी कर दो पुलिस इंस्पेक्टरों को जिलों में नियुक्त किया है। आदेश के अनुसार सीआई वेदपाल शिवरान को बीकानेर जिले में तथा एसीबी के सीआई मदन लाल को श्रीगंगानगर में भेजा गया है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने आज जयपुर में वाणिज्यकर विभाग के सहायक प्रशासनिक अधिकारी अब्दुल को चौंतीस हजार रुपए की घूस लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। उसने कर निर्धारण के एवज में ये रिश्वत मांगी थी। परिवादी ने इस बारे में एसीबी को शिकायत की। एसीबी के अधिकारियों ने शिकायत के सत्यापन के बाद जाल बिछाया। आज इस अधिकारी ने जैसे ही रिश्वत की रकम हाथ में ली, एसीबी ने उसे गिरफ्तार कर लिया। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना खरीफ 2019 के अंतर्गत राजस्थान में 13 लाख पात्र बीमित किसानों को दो हजार दो सौ इकसठ करोड़ रुपए के बीमा क्लेम का वितरण किया जा चुका है। ये कुल क्लेम का इक्यानवे प्रतिशत है। कृषि मंत्री लालचंद कटारिया ने बताया कि फसल बीमा योजना के अंतर्गत खरीफ 2019 में कुल दो हजार चार सौ छियानवे करोड़ रुपए के बीमा क्लेम का आंकलन किया गया था, जिसमें से दो हजार दो सौ इकसठ करोड़ रुपए के क्लेम का वितरण किया जा चुका है। ये कुल क्लेम का लगभग इक्यानवे प्रतिशत है और इससे 13 लाख बीमित काश्तकार लाभान्वित हुए हैं। राज्यपाल कलराज मिश्र ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण के लिए जन जागरूकता की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि हम सभी को एकजुट होकर प्रदूषण को रोकना होगा। मिश्र ने विश्व पर्यावरण दिवस पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी है। उन्होंने कहा कि पर्यावरण की सुरक्षा के लिए सभी को मिलजुल कर प्रयास करने होंगे।
राजस्थान में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के लाभार्थियों को 5 जून से पोस्ट मशीन से बायोमेट्रिक सत्यापन के पश्चात ही उचित मूल्य की दुकानों से राशन का वितरण किया जाएगा। ऑफलाइन चल रही उचित मूल्य की दुकानों के अलावा राशन वितरण के सभी ट्रांजैक्शन पोस्ट मशीन द्वारा बायोमेट्रिक सत्यापन के पश्चात किए जाएंगे। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री श्री रमेश चंद मीना ने बताया कि पोस्ट मशीन पर पुनः बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण शुरू करने हेतु कोविड 19 महामारी से बचाव के लिए सामाजिक दूरी एवं बार-बार हाथों को धोना और सैनिटाइज करना जरूरी होगा। साथ ही कोविड 19 महामारी से बचाव के लिए केंद्र और राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों की पूर्णतः पालना करनी होगी। राजस्थान के नए मुख्य सचिव को लेकर नौकरशाही में तलाश तेज हो गई है। अगला मुख्य सचिव कौन होगा, इसे लेकर सरकार में मंथन शुरू हो गया है। नए मुख्य सचिव के लिए वरिष्ठता के आधार पर 5 आईएएस अफसरों के नाम चर्चा में हैं। दरअसल राज्य के मौजूदा मुख्य सचिव डीबी गुप्ता इसी साल सितंबर माह में सेवानिवृत्त होने जा रहे हैं। यही नहीं, डीबी गुप्ता सहित 13 आईएएस अफसर इस साल के आखिर में रिटायर होने जा रहे हैं। सरकार से जुड़े सूत्रों की माने तो इस बार किसी वरिष्ठ महिला आईएएस अफसर को राज्य का मुख्य सचिव बनाए जाने की चर्चा है। सरकार में अंदर खाने वरिष्ठ महिला आईएएस अफसरों के नामों पर भी मंथन चल रहा है। अनलॉक वन में पर्यटन को वापस पटरी पर लाने के लिए राजस्थान के समस्त स्मारक एवं संग्रहालय सोमवार से पर्यटकों के लिए खोल दिए गए। इस दौरान कोविड 19 से बचाव को देखते हुए समस्त सुरक्षा मापदंडों की पालना की गई। उदयपुर में भी आयड़ संग्रहालय समेत अन्य कई स्मारक पर्यटकों के लिए खोले गए। दो सप्ताह तक केवल चार दिन और तीसरे सप्ताह से पूर्व की तरह नियमित खोले जाएंगे। भ्रमण के दौरान सभी पर्यटकों के लिए मास्क अनिवार्य होगा। उपवन संरक्षक वन्य जीव राजसमंद फतेह सिंह राठौड़ के निर्देशन में जोजावर रेंज कार्यालय के पशु रक्षक हीरा सिंह, वन रक्षक मोहब्बत सिंह, महिला वनकर्मी सीमानाथ, इंदिरा देवी सहित वन कर्मियों द्वारा क्षेत्रीय वन अधिकारी प्रमोद सिंह नरूका के नेतृत्व में गणना को लेकर सभी आवश्यक तैयारियां पूरी की जा चुकी है। वन्य जीवों की गणना वाटर हॉल पद्धति से की जाएगी। इसके लिए वाटर हॉल चुन लिए गए हैं। चिन्हित वाटर हॉल पर मचान बनाई गई है। क्षेत्रीय वन अधिकारी ने बताया कि किसी भी वन कर्मी को 30 मई को ऑनलाइन कार्यशाला आयोजित कर प्रशिक्षण दिया जाएगा।